इस वीडियो में हम Google Play Store को Windows 11 के अंदर install करना सीखेंगे। इस process में हम किसी भी emulator का use नहीं करने वाले हैं। यहाँ पर हम बहुत ही आसान method से Google Play Store को अपने computer के अंदर install करने वाले हैं। तो भीना time waste कर इस वीडियो को start करते हैं। और अगर आप computer से लेटी topics में interested हो तो चैनल को subscribe कर दो। इस process को करने के लिए सबसे पहले आपको अपने browser को open करना है। यहाँ पर आपको type करना है WSA builds। हम WSA के through Google Play Store को अपने computer के अंदर install करने वाले हैं। यहाँ पर आपको first link को open करना है। स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको दो options दिख रहे होंगे Windows 11 के लिए and Windows 10 के लिए। फिलाल के लिए हम Windows 11 के उपर काम करने हैं। तो आपको Windows 11 के लिए 64-bit वाला stable build डाउनलोड कर लेना है। अब आपको थोड़ा सा scroll करना है। यहाँ पर आपको एक option दिख रहा होगा। आपको यहाँ पर removed Amazon वाले first link को open करना है। इसके उपर tap करना है। desktop पर select करके file को desktop पर download कर लेना है। file download होने के बाद आपको file के उपर right click करना है, extract all पर click करना है, and file को extract कर लेना है। extract complete होने के बाद आपके desktop पे एक और folder create हो जाएगा। इस folder को open करने से पहले आपको कुछ और settings को अपने computer के अंदर कर लेना है। सबसे पहले आपको window button को press करना है and settings को open कर लेना है। यहाँ पर आपको system वाले option में आ जाना है। यहाँ पर आपको एक option दिख रहा होगा for developers, आपको इसके उपर tap करना है। यहाँ पर आपको अपने developer mode को enable कर देना है। फिलाल के लिए मैंने यहाँ पर enable कर रखा है। देन आपको दुबारा से window button को press करना है, turn windows feature on and off type करना है, and इसे भी open कर लेना है। यहाँ पर आपको एक option दिख रहा होगा virtual machine platform, आपको इसको enable कर देना है, अगर आपको computer में enable नहीं हो रखा है तो and ok button पर press कर देना है। एक और setting को आपको अपने computer के अंदर check करना है, task bar के उपर right click करना है, task manager को open करना है, performance वाले section में आके, CPU वाले section में आ जाना है, यहाँ पर आपको एक option दिख रहा होगा virtualization, अगर यह enable है, तो आप WSO को अपने computer के अंदर असानी से install कर पाऊगे, अगर disable हो रखा है, तो इसे कैसे enable करा जाता है, इसके लिए आपको आई button में वीडियो मिल जाएगा, आपको इसे भी close कर देना है, अब आपको folder को open करना है, इस folder को भी open करना है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा scroll करना है, और यहाँ पर आपको एक file दिख रही होगी, run file, आपको इसके उपर tap करना है, right click करना है, run as administrator पर click करना है, और info पे click करके run anyway पे click कर देना है automatically WSI आपके computer के अंदर install होने लग जाएगा तो इस process को complete होने दीजिए आप देख सकते हैं WSI automatically यहाँ पर open हो गया है फिलाल किलिए आपको WSI को close कर देना है यहाँ पर आपको कोई भी key press करना है और आप exit हो जाओगे Google Chrome को भी आपको बंद कर देना है जितनी भी applications आपने open कर रखी है उन सबको आपको close कर देना है और आपके सामने एक option आ रहा होगा यहाँ पर continue पर press कर देना है वो सकता है installation complete होने के बाद भी WSI आपके computer के अंदर नाशो हो इस चीज को solve करने के लिए आपको computer को एक बार restart करना है उसके बाद आपका WSI work कर जाएगा अगर आपकी कोई भी query हो तो आप comment section में मुझसे पूछ सकते हो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे settings open हो गई है अब आपको इसे close कर देना है एक और continue का button होगा इसके उपर tap करना है आप देख पा रहे होगे आपके सामने play store open हो चुका है अब यहाँ पर हमें अपनी Gmail ID से sign in कर लेना है Google Play से sign in करने के बाद आपको window button को दुबार से press करना है इस बार आपको type करना है play store अब देख पा रहे होगे play store हमारे computer के अंदर install हो चुका है तो इसे हमें simply open करना है यहाँ पर आप देख पा रहे होगे directly बिना किसी emulator के हमारे computer के अंदर Google Play Store इंस्ट bipartisan स्टोल हो चुका है यहाँ पर हम किसी application को install करके देखते हैं यहाँ पर आप देख पारेंगे, play store easily work कर रहा है, hot star application को हमने यहाँ पर install कर लिया है, एक बार हम इसे open करके देख लेते हैं, तो आप यहाँ पर देख पारेंगे, इस सारी application सहसानी से open हो रही है, यह सबसे easy method है, google play store को अपने computer के अंदर install करने का, अगर आप इस प्रोसेस से अपने computer के अंदर Google Play Store को install करोगे तो आपकी सारी applications आपके computer के home screen पर भी show होंगी इस वीडियो से regarding अगर आपकी कोई भी query हो तो आप comment section में पूछ सकते हो अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो चैनल को subscribe करके वीडियो को एक like कर देना ताकि मुझे एक motivation मिले मैं मिलता हूँ आप से next वीडियो में